मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मध्य प्रदेश व्यावसायिक परीक्षा मंडल घोटाले को लेकर पूर्व दिग्विजय सिंह सरकार पर सवाल उठाए कि उन्होंने कैसे कुछ नियुक्तियों के लिए नियमों को बदल दिया था। चौहान के आरोपों को लेकर NNIS ने दिग्विजय सिंह से बात की। पेश है एक खास रिपोर्ट। व्यापम घोटाले पर गंभीरता को लेकर शिवराज सिंह चौहान के गुरुत्वाकर्षण पर सवाल उठाते हुए कांग्रेस महासचिव दिग्विजय सिंह ने चौहान पर निशाना साधा। सिंह ने कहा कि अगर सब कुछ आपकी नाक के नीचे हो रहा है तो आप एक अच्छे प्रशासक नहीं हैं।
मुझे नहीं लगता कि वो इसमें गंभीर हैं, क्योंकि पिछले चार साल से व्यापम का घोटाला जग जाहिर है, विधानसभा में उठ चुका है, उसका वे खुद उत्तर दे चुके हैं। लेकिन उसके बाद भी बा, बावजूद भी जो जनक है पूरे व्यापक घोटा, घोटाले के श्री सुधीर शर्मा जी, उनको उन्होंने चेयरमैन क्रिस बना दिया ताकि कंप्यूटर के माध्यम से और भी ज़्यादा IT sector के माध्यम से और ज़्यादा गड़बड़ कर सकें। तो ये सब जानकारी मिलने के बावजूद भी अगर उन्होंने ऐसा किया है तो ये आ, सही नहीं कह रहे हैं, उनकी जानकारी थी। और ये भी मान लेंगे चलिए आप ईमानदार हैं, लेकिन फिर अच्छे प्रशासक नहीं हैं। अगर आपके नाक के नीचे सब कुछ हो रहा है तो फिर आप अच्छे प्रशासक नहीं हैं।
प्रधानमंत्री के करीबी सहयोगी अमित शाह को दी जाने वाली जेड स्तर की सुरक्षा के बारे में बात करते हुए सिंह ने ये कहा।
ये तो अब ठीक है, हमारी बला से उनको एसपीजी मिल जाए तो क्या फ़र्क पड़ता है।
रविशंकर प्रसाद ने कहा था कि कांग्रेस ने पिछले 10 साल में इतनी अराजकता पैदा कर दी है कि बीजेपी को इसे ठीक करने में समय लगेगा और अब उन्हें सरकार के ऊपर उंगली उठाने का कोई हक नहीं है। इस बयान की आलोचना करते हुए सिंह ने ये कहा।
हमको तो उम्मीद ये थी कि वो ये कहेंगे कि अब नहीं होगी महँगाई की मार, क्योंकि अब आ गई है मोदी सरकार।
ये थी NNIS द्वारा प्रस्तुत एक रिपोर्ट।